नमस्कार दोस्तों, Vikram Jarwal यूट्यूब चैनल में आपका सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी क्लास अच्छी लगेगी और अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं। आज का टॉपिक है आपके लिए त्रिकोणमिति। क्या है त्रिकोणमिति? देखिए शुरुआत करें कि जो अपने त्रिकोणमिति में अनुपात कितने होते हैं? छः। कितने अनुपात हैं? छः। तो अनुपात छः है, कौन कौन से? साइन है, कॉस है, टेन है, कॉट है, सेक है और कोसेक। ठीक है, यहाँ तक आया समझ में। त्रिकोणमिति अनुपात कितने होते हैं? Sine, cos, tan, cot, sec, cosec. ठीक है, आगे चलें समकोण। अब ये समकोण क्या होता है? देखिए समकोण की बात करें कि समकोण जो है 90 डिग्री के एंगल को ही क्या कहते हैं? समकोण कहते हैं, समझे? ठीक है, 90 डिग्री समकोण, समकोण बराबर होता है 90 डिग्री। ठीक है, और डिग्री की बात करें तो 90 डिग्री, अगर एक डिग्री, एक डिग्री बराबर होता है कितना? 60 मिनट। कितना होता है? 60 मिनट। ये हम बोल सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, और एक मिनट बराबर, एक मिनट बराबर, एक मिनट बराबर 60 सेकंड होता है, पता है ना अपने को। ठीक है, डबल साइन करते हैं, यहाँ सिंगल करते हैं। ठीक है, आगे देखिए, ये अपन बनाते हैं समकोण 90 डिग्री का एंगल। ठीक है, ये ठीक, ये 90 डिग्री, जो 90 डिग्री के सामने जो रेखा होती है उसे क्या बोलते हैं? कर्ण। ठीक है, क्या बोलते हैं? कर्ण। और यहाँ हमने लिखा थीटा, क्या रखा? थीटा। ठीक है, अब ये जो थीटा के साथ, जो थीटा के हमने ये जो बनाया है, ये जो है ये रेखा जो नीचे आकर गिरती है ना, ये इसका जो इसे, इसे बोलते हैं बेस यानी आधार। इसे क्या होता है? आधार, यानी ये हो गया आधार। और इस, इसके थीटा के सामने वाली जो रेखा होती है उसे क्या कहते हैं? लंब। क्या कहते हैं? लंब। आया समझ में? अब देखिए इसके हमने बिन, तीन बिंदु रख लिए, ए, बी और सी। ठीक है, आपसे पूछे कि साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, किसकी? साइन थीटा की। किसकी? साइन थीटा की। तो देखिए साइन थीटा, और साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण। आगे बताएंगे आप लंब बटे कर्ण कैसे आया। ठीक है, लंब बटे कर्ण।
लंब बटे कर्ण। अब देखिए लंब क्या है यहाँ पे, लंब। अब देखिए हमने बताया था कि थीटा के सामने जो रेखा होती है, थीटा के सामने, उसे क्या बोलते हैं, लंब। तो लंब क्या है यहाँ पे, बी सी। क्या है यहाँ पे, बी सी, ठीक है। लंब क्या होता है, बी सी। और कर्ण क्या है यहाँ पे, ए सी। क्या है यहाँ पे कर्ण, ए सी। आगे यहाँ तक समझ यानी साइन थीटा क्या होता है, लंब बटे कर्ण। अब यहाँ पे लंब क्या है, बी सी। लंब क्या है, बी सी। लंब क्या है, बी सी, ये, ठीक है। और जो कर्ण है ये क्या है, ए सी। आगे यहाँ तक समझ में। अगर आपसे इसकी जगह थीटा की जगह फाई की वैल्यू पूछे, किसकी, फाई की। हमने लिखा देखो फाई, फाई यहाँ रखा, फाई हम यहाँ ले लेते हैं ये, ठीक। यानी साइन फाई बराबर क्या होगा, अब देखिए होता वही है, देखो लंब बटे कर्ण क्या होता है, लंब बटे कर्ण साइन फाई। अब देखिए यहाँ लंब क्या होगा, ये जो इस पे आकर गिरा ना, ये ये रेखा यहाँ पर आकर गिरी तो ये तो हो गया इसका बेस, क्या हो गया, बेस। इसके लिए ये बेस हो गया ये, यानी अब क्या हो जाएगा इसके लिए बेस, एक मिनट, इसके लिए बेस क्या हो गया, बी सी, यानी आधार बी सी हो गया। और इसके जो सामने रेखा आ गई ये क्या आ गया इसके लिए, लंब, क्या हो गया, लंब। तो लंब यहाँ क्या हो गया, ए बी। लंब इसके लिए क्या हो गया, ए बी हो गया ना। तो यहाँ भी ये होता है लंब ए बी और कर्ण ए सी, यानी कि कर्ण चेंज नहीं होता, कर्ण क्या नहीं होता, चेंज नहीं होता, यानी लंब और आधार चेंज होते हैं। और किसके आधार पर होते हैं, इसके थीटा के और फाई, ये जो जो भी कोण लेते हैं ना उसके उस पे होता है, ठीक है। और जो ये रेखा आकर गिरती है, जहाँ पे आकर गिरती है वो आधार होता है। यहाँ पे ये यहाँ के गिरी है तो ये क्या होगा, इसका आधार ये होगा। आगे समझ में आता है, ठीक है। आगे चले, अब देखिए ये अपने पास तीन अनुपात तो छः अनुपात थे। कितने अनुपात थे, छः अनुपात थे। त्रिकोणमिति कितने अनुपात थे, छः। साइन है, साइन है, sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ठीक। अब इनको याद हो गया, sine, cos, tan, cot, sec, cosec हो गया यहाँ तक। आगे देखिए ये इनका आप क्या करते हैं, देखो साइन का विपरीत क्या होता है, कॉसेक, कॉस का क्या होता है, सेक, टेन का क्या होता है, कोट। अब ये हमें याद कैसे करेंगे, याद करते हैं, ठीक है। याद करने का तरीका बताता हूँ आपको, बहुत अच्छा लगेगा। देखिए ये तीन लड़के हैं यहाँ पे, देखिए ये लड़के हैं तीन, ठीक है, और यह लड़की है कितनी, तीन। अब इन इन तीनों की क्या करते हैं, शादी करते हैं। अब इनसे कहा गया ये सबसे बड़ा ही बड़ा कौन है यहाँ पे, साइन। सबसे बड़ा ही बड़ा कौन है यहाँ पे, देखो सबसे बड़ा ही बड़ा है साइन, साइन, दूसरा है कॉस, और तीसरा कौन है, टेन, ठीक है। सबसे बड़े बड़े लड़के से कहा गया कि बेटा इसमें से तू लड़की चुन ले, तो उसने कहा कि मेरे लिए तो एक बड़ी सी लड़की देख लो, मैं सबसे बड़ा ही बड़ा हूँ घर में, कद कद में भी ऊँची होनी चाहिए और सबसे अच्छी लड़की होनी चाहिए। तो उससे उसने कहा कि मैं तो बड़ी बड़ी लड़की से शादी करूँगा, तो उसके लिए बड़ी बड़ी लड़की देख ली उसने, है, इसने कॉसेक क्या उठाई, कॉसेक, सबसे बड़ी लड़की है, सबसे बड़ी बहू है और कद भी ऊँचा है, सबसे बड़े लड़के के लिए कौन सी बहू हो गई, सबसे बड़ी हो गई कॉसेक, ठीक है। यानी साइन का साइन बराबर साइन बराबर क्या आ गया, कॉसेक, ठीक है। साइन का विपरीत कौन होता है, कॉसेक। इसके बाद हम बात करें कॉस की। कॉस से कहा गया कि बेटा दो लड़कियां हैं इनमें से तू चुन ले, तो इसने कहा कि मेरे जैसे गुण होने चाहिए, ठीक है, तो उसमें गुण मिल गए दोनों में ये, यानी कि कॉस की पत्नी कौन हो गई, सेक। कॉस की पत्नी कौन हो गई, सेक, ठीक है। और टेन से कहा कि बेटा तू भी देख ले, तो उसने कहा कि ये टेन में मेरे भी एक, एक गुण मिल रहा है टी, तो इसमें से मेरी पत्नी, मैं तो इससे शादी कर लूँगा, तो यानी टेन बराबर क्या हो गया, कॉट, ठीक है। आगे यहाँ तक समझ में, यानी साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक, साइन का उल्टा क्या होता है, कॉसेक, कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक, सेक का उल्टा कॉसेक, कॉस और टेन का उल्टा कोट होता है। आगे यहाँ तक समझ में, आगे देखिए, देखिए अब जो साइन का जो फॉर्मूला होता है ना, उसे हमने अभी बताया था पीछे भी कि साइन का होता है लंब बटे कर्ण। देखिए एक मिनट, सॉरी, एक मिनट लो, एक एक आए, देखिए साइन का जो फॉर्मूला है वो वो होता है लंब बटे साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण, ठीक है, लंब बटे कर्ण। अब साइन का विपरीत कौन होता है, साइन का विपरीत कौन होता है, यानी साइन की शादी किसके साथ कराई थी, कोसेक के साथ, तो कोसेक का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कोसेक, कोसेक का फॉर्मूला हो जाएगा। अब देखो साइन का उल्टा कौन था, कोसेक, तो साइन का क्या है, लंब बटे कर्ण, तो कोसेक का क्या हो जाएगा, कर्ण बटे लंब। आ गया समझ में, यानी साइन की शादी किसके साथ कराई थी अपन ने, कोसेक के साथ, तो यानी लंब बटे कर्ण किसका होता है, साइन का, और कॉस का क्या हो जाएगा, कर्ण बटे लंब। आ गया यहाँ तक समझ में। आगे देखिए, अब बात करते हैं कॉस की। किसकी? कॉस की। कॉस का होता है क्या? कॉस थीटा बराबर आधार बटे कर्ण। क्या होता है? आधार बटे कर्ण। तो कॉस का विपरीत कौन होता है? सेक। कॉस का विपरीत कौन होता है? सेक। सेक थीटा बराबर अब कॉस का उल्टा कर्ण बटे आधार। आगे यहाँ तक समझ में? ठीक है। इसी प्रकार किसकी बात करेंगे? टेन की। टेन, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। तो टेन का विपरीत कौन होता है? टेन की पत्नी कौन थी? कोट। कोट थीटा बराबर आधार बटे लंब। आगे यहाँ तक समझ में? ठीक है। अब देखिए, अगर आपको इस प्रकार भी याद नहीं होता है तो आप इस प्रकार याद कर लेना कि लाल बटे कक्का क्या हो जाएगा? लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का, एल ए एल। देखिए मेरे नाम से शुरू होता है लाल, ठीक है। देखिए लाल, एक minute, L A L, L A L, लाल बटे कक्का, ठीक है, लाल बटे कक्का। और इसका विपरीत अक बटे लाल, अक बटे लाल, एल एल, ठीक है, लाल, अक बटे लाल, लाल बटे कक्का। तो देखो साइन का हो जाएगा लंब बटे कर्ण, ये साइन का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद कॉस का हो जाएगा आधार बटे कर्ण, ये कॉस का हो जाएगा, ठीक है। लंब बटे आधार ये टेन का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये, ये कोट का हो जाएगा आधार बटे लंब, इसका विपरीत बताया था ना अभी, क्योंकि टेन का विपरीत कौन होता है? टेन की पत्नी कोट थी, ठीक है। उसके बाद कोस की पत्नी कौन थी? सेक थी, ठीक है। और साइन की साइन की पत्नी कौन थी? कोसेक थी। तो इसका विपरीत ये हो जाएगा। अगर ऐसे चले तो ये हो जाएगा कोट का, ये हो जाएगा सेक का, और ये हो जाएगा कोसेक का। आगे यहाँ तक समझ में? ठीक है, आगे चले। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी भी वीडियो पसंद आ रही होगी, ठीक है। आगे देखें, देखिए अभी अभी हमने साइन की शादी किसके साथ कराई थी? किसके साथ कराई थी दोस्तों? कोसेक के साथ कराई थी ना। अब इन दोनों की शादी हो गई, इन दोनों से क्या हो गया, एक बच्चा भी हो गया, इन दोनों के क्या हो गया, एक बच्चा हो गया। अब बच्चा हो गया तो इनको सैर कराते हैं, कराए। देखिए अब साइन थीटा को अलग निकालते हैं, ठीक है। अब इनका, अब देखो अभी आप, आप पूछोगे कि sine theta cross cos theta is equal एक होता है, कैसे होता है, कैसे होता है, अभी सॉल्व करें। देखो साइन थीटा की जो अपने मान निकाला था अपन ने, ए साइन थीटा, साइन थीटा बराबर लंब बटे कर्ण होता है, और कोसेक, कोसेक कॉसेक थीटा बराबर भी क्या होता है, कर्ण बटे लंब होता है। इसका विपरीत था ना, बताया था ना। तो देखिए क्रॉस करा इन दोनों के बीच में, तो लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण, कर, कर्ण बटे लंब बराबर क्या होगा, एक होगा ना। लंब से लंब कैंसिल, कर्ण से कर्ण कैंसिल, तो बचा क्या, एक बचा। आ गया तक समझ में, यानी sine theta cross cosec theta is equal एक होता है। आ गया यहाँ तक समझ में, sine theta cross cosec theta is equal one. ठीक, आगे देखिए, अब इनमें से साइन थीटा को बाहर निकालें, पक्षांतर करेंगे। देखिए अब अगर हम साइन थीटा को बाहर निकालते हैं, इस साइन थीटा को बाहर निकालेंगे तो बचेगा क्या, देखिए sine theta, sine theta, sine theta बराबर one upon cosec theta, one upon cosec theta, cosec theta. अगर अपने को कोसेक थीटा का ही मान निकालना है तो ये कैसे निकलेगा, cosec theta, cosec theta is equal upon sine theta. आ गया यहाँ तक समझ में। <clears throat> Sine theta अगर आपको इस प्रकार दे दे, किस प्रकार दे दे, देखिए cosec, cosec theta cross one upon sine theta की वैल्यू क्या होती है, प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, यानी cosec theta cross one upon sine theta. तो देखो cosec theta cross one upon sine theta, अब वन अपॉन साइन थीटा की वैल्यू क्या आई है अपने पास, one upon sine theta, one upon sine theta को बोलते हैं कोसेक थीटा, यानी cosec theta cross cosec theta क्या हो जाएगा, cosec square, cosec square theta. आगे यहाँ तक समझ में आया समझ। दोबारा देखिए कि sine theta cross cosec theta is equal one होता है। अब ये वन कैसे आया ये अभी समझाया ही था। Sine theta is equal one upon cosec theta, ठीक है, cosec theta is equal one upon sine theta. अगर आपसे पूछे कि cosec theta cross one upon sine theta का मान क्या होता है, तो आप क्या लिखोगे कि कोसेक थीटा तो कोसेक थीटा होता है, वन अपॉन साइन थीटा अपने पास क्या आया है अभी, कोसेक थीटा, कोसेक थीटा रखा तो दोनों को गुणा किया तो क्या आ गया कोसेक स्क्वायर थीटा। आ गया तक समझ में, आगे चले, ठीक है। अब देखिए दूसरी शर्त, अब अपन ने कोस की शादी किसके साथ कराई थी, कोस की शादी किसके साथ कराई थी, कोस की शादी सेक के साथ कराई थी, कराई थी नहीं कराई थी। अब इन दोनों के भी क्या हो गई, एक बच्चा हो गया। अब देखिए कोस का एक हो, एक कैसे आया कोस का, इसको भी करें, देखिए समझा देते हैं। देखिए कोस, कोस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण, क्या होता है आधार बटे कर्ण, और सेक का, सेक क्या होता है, इस, इसकी पत्नी है ना, यानी कोस की पत्नी, यानी कोस का उल्टा सेक, कोस का उल्टा सेक। अभी वो वहाँ पे बताया था ना, शादी किसके साथ, कोस के साथ किसके कराई थी, सेक के साथ कराई थी, तो इसका उल्टा कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार, ठीक है, कर्ण से कर्ण, आधार से आधार, is equal क्या आया, एक आया। आगे यहाँ तक समझ में, आगे देखिए, देखिए अब जो है cos theta, cos theta is equal one upon sec theta, cos theta is equal one upon sec theta. अगर सेक को हाल निकाले, सेक की वैल्यू निकाले तो sec theta is equal one upon cos theta, क्या आ जाएगा, कॉस थीटा, ठीक है। अगर आपसे अभी उसी की तरह सेम है, देखो cos theta, cos theta cross one upon sec theta बराबर पूछे, बराबर पूछे प्रश्नवाचक चिन्ह, तो क्या लिखोगे, देखो cos theta cross one upon sec theta का मान क्या है, वन अपॉन, सॉरी एक मिनट, वन अपॉन कैंसिल हो गया, एक मिनट रुको, दोबारा देख लीजिए। देखिए कॉस थीटा क्रॉस ओ कॉस थीटा बराबर बराबर एक मिनट, कॉस थीटा बराबर वन अपॉन सेक थीटा और सेक थीटा बराबर वन अपॉन कॉस थीटा, और अपन से पूछा था cos theta cross one upon sec theta, तो cos theta cross one upon sec theta की वैल्यू क्या है यहाँ पे, one upon, one upon sec theta की वैल्यू क्या है यहाँ पे, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा। अब कॉस थीटा और कॉस थीटा को गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा। आ गया तो समझ में, यानी cos theta cross sec, sec theta is equal one होता है। अब ये वन कैसे आया ये भी बता दिया, ठीक है। कॉस थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा वन अपॉन सेक थीटा, और सेक थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो क्या आ जाएगा वन अपॉन कॉस थीटा। अगर आपसे पूछे कि cos theta cross one upon sec theta is equal क्या होता है, तो आप क्या करोगे, cos theta one upon sec theta की अपने पास वैल्यू क्या आई थी कॉस थीटा, तो उस दोनों को गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा कॉस, कॉस स्क्वायर थीटा। आगे यहाँ तक समझिए, आगे चले देखिए अपने पास तो तीसरी जो सरसमीका है वो है tan theta cross cot theta. कौन सी है, tan theta cross cot theta. जो टेन थीटा की पत्नी कौन थी, कोट थी, ठीक नहीं थी, यानी टेन की पत्नी कोट थी, टेन की पत्नी कोट थी। इनका मान क्या होता है, इनके भी क्या हो गए, एक बच्चा, दोनों के पति पत्नी हो गए। अब एक बच्चा कैसे हुआ देखिए, वैसे समझ में आ जाएगा, बता देते हैं फिर भी। देखिए यानी टेन का मान किसका, टेन का, टेन का मान क्या होता है, टेन का, देखिए टेन का होता है लंब बटे आधार, टेन का क्या होता है लंब बटे आधार। अब टेन की पत्नी कौन है, कोट, यानी इसका उल्टा, इसका उल्टा, आधार बटे लंब, लंब से लंब, आधार से आधार, is equal क्या आ जाएगा एक। आ गया तक समझ में। अब इनका भी क्या करते हैं अपन, पक्षांतर करते हैं, करें पक्षांतर करो, ठीक है, आगे देखिए, यानी tan tan theta tan theta बराबर क्या होगा? कोट थीटा। क्या होगा? Cot theta. और कोट थीटा कोट थीटा बराबर क्या होगा? वन अपॉन टेन थीटा होगा, नहीं होगा? ठीक है, अगर इसी प्रकार आपसे पूछे कि cot theta cross one upon tan theta का मान क्या होता है, क्या निकालोगे? यानी cot theta cross one upon tan theta का मान क्या है अपने पास? कोट थीटा। क्या है? Cot theta. Cot theta तो दोनों का गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा? कोट स्क्वायर थीटा। ठीक है, आगे समझ में आता तक। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो दोस्तों इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ आपको। ठीक है, मैं Battu Lal बैरवा फिर आपके लिए अगली वीडियो लेकर ज़रूर आऊँगा। कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद, thank you. Okay, चलो।